शुएब का फेवरेट एक सेगमेंट आने वाला है, एक बहुत ही फेवरेट टॉपिक जिस पे अभी ये जो इंट्रोडक्शन देंगे, बात करेंगे, वो बहुत दिल से निकलेगी।
आ, आम की बात होने वाली है। आम जो कि मेरे दिल के लिए बहुत ख़ास है।
आपके दिल का बादशाह है, आपके दिल पे बादशाहत करता है।
वैसे हम सबका बादशाह वही है, कोई माने या ना माने, जो मानता है वो सच बोल रहा है, जो नहीं माने वो झूठ बोल रहा है, जो कि आम से सबको प्यार है। आम हो, मीठे रसीले हो, बेशुमार हो, क्रेट के क्रेट हो, बस बहुत ज़्यादा हो, बहुत ज़्यादा हो, गालिब बन जाए हम सारे, क्योंकि आम पसंद बहुत है।
बस।
अच्छा, आमों में भी ज़ाहिर क्योंकि वैरायटी बहुत ज़्यादा होती है, दशहरी है, सरोली है, लंगड़ा है, सिंदड़ी है, चौंसा है, तो तकरीबन डेढ़ दो सौ किस्म के वैसे तो आम होते हैं।
हाँ,
लाल बादशाह भी होता है।
सबसे फेवरेट होता है लोगों का, सबको वैसे सिंदड़ी बड़ा पसंद होता है, लेकिन चौंसा सबका।
नहीं नहीं नहीं, white Chaunsa, white Chaunsa is my favourite.
मैं कहने लगी, देखिए ये देखें एक्साइटमेंट चेक करें, बाकी मतलब आप कोई गलती भी नहीं कर सकते अभी, मार्जिन नहीं है।
आम के मामले में बहुत सीरियस हूँ, आम के मामले में कोई मजाक नहीं।
अच्छा, अब ऐसे में ऐसे में शोएब ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि अम, किसी ऐसी जगह से, अब Multan से कोई अच्छे दोस्त हो हमारे, या कोई ऐसी, हाँ
Multan से आए, राजनपुर से आए, रहीम यार खान से आए, बहावलपुर से आए, सिंध से भी आए, दैट्स फाइन, लेकिन ज़्यादा जो मुझे बेल्ट पसंद है ना वो ये Multan, बहावलपुर, राजनपुर, रहीम यार खान वाली पसंद है।
सही,
यहाँ के वाइट चौंसा मुझे बहुत पसंद है।
ठीक है जी।
ठीक है, अब मसला क्या होता है कि आपको नॉर्मली जब मार्केट में जाते हैं नज़र आना शुरू होता है वाइट चौंसा, तो बहुत अच्छी क्वालिटी का आपको समटाइम्स नज़र नहीं भी आ रहा होता। ऐसे में अगर आपका वहाँ कोई दोस्त है, आप किसी को जानते हैं, या इवन कोई फार्मर वहाँ पर है जो कि इससे वाबस्ता है और आप उससे कांटेक्ट में और आप चाहते हो कि वो आम आप तक पहुँचे और बिल्कुल फ्रेश आम आप तक पहुँचे, तो फिर ट्रांसपोर्ट के मसाइल होते हैं। अच्छा, जब ट्रांसपोर्ट की हम बात करें, डिलीवरी की बात करें हम आमों की, सस्ती और मयारी डिलीवरी, आज हम इसकी बात करेंगे। Leopard Courier Service किस तरीके से आमों की तरसील कर रही है, यानी ये जो मोहब्बतें वो बांट रहे हैं, Multan का आम गिलगित तक पहुंचा रहे हैं, कश्मीर तक पहुंचा रहे हैं, रिमोट एरियाज तक पहुंचा रहे हैं, उसकी हम बात करेंगे। तो Leopard Courier Regional Head Retail and Adjoining Business Central Saghir Ahmed साहब और Zonal Business Head Multan Shakeel Ahmed Bilal साहब आज साथ मौजूद। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। शकील साहब, सबसे पहले आपसे स्टार्ट करना चाहूँगा। Multan से आपका ताल्लुक भी चुके, तो वहाँ तो सर चौंसा का सीज़न, वहाँ तो गहमा गहमी होगी इस वक्त।
जी बिल्कुल, हर तरफ रोड्स के इस चारों तरफ जो है mangoes और mangoes ही नज़र आ रहे हैं आजकल तो।
वाकई, और जाहिर है मौत सीज़न भी ऐसा ही है कि इसमें हर शख्स की ख्वाहिश होती है कि वो अच्छे से अच्छा आम जो है वो किसी तरह से वो खा भी सके। सो उस लिहाज से ये बताइएगा कि क्या सर्विसेज है जो कि आप लोग प्रोवाइड कर रहे हैं।
मैं आपको ये बताऊं कि आम का नाम आते ही चेहरे पे मुस्कुराहट आ जाती है। और Multan को अगर लिया जाए तो Multan का जो मौसमी चौंसा है वो सबसे ज़्यादा लजीज आम है और जो एक्सपोर्ट में भी नंबर वन है। और जहाँ तक आपने इसकी लॉजिस्टिक सपोर्ट के हवाले से पूछा, मैं आपको ये बताऊं कि लेपर्ड कोरियर आपको पता है कई सालों से जो है वो कोरियर और लॉजिस्टिक फील्ड में काम कर रही है और न सिर्फ नेशन को बल्कि कॉरपोरेट सेक्टर को भी सपोर्ट कर रही है।
हमारी 4000 प्लस ट्रैक्ट व्हीकल हैं जो हम एक जगह से दूसरी जगह ये किसी भी प्रोडक्ट को मूव कर रहे होते हैं। हमारे पास इस वक्त Multan के अंदर, रहीम यार खान के अंदर जितने भी फार्मर हैं, ग्रोअर्स हैं या सप्लायर हैं, वेंडर हैं, जो भी हमारे पास मटेरियल होगा वो हम एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहे होंगे अपनी ओके ट्रक मूवमेंट के थ्रू। इसके अलावा न सिर्फ हमारे पास ये फैसिलिटेशन है कि व्हीकल्स हैं, बल्कि डेडिकेटेड एयरक्राफ्ट भी है हमारे पास जो फैसिलिटेशन प्रोवाइड करता है कि कस्टमर को ताज़ा आम, एक्सपोर्ट क्वालिटी आम और जो कार्बाइड फ्री आम वो जो है प्रोवाइड किया जा सके। अब ये वाली जो चीज़ है कि एक्सपोर्ट क्वालिटी और कार्बाइड फ्री, आपको पता है कि आम की जो राइपनिंग होती है वो नॉर्मली यहाँ की जाती है कि जी उसको केमिकल लगा दिया जाए और वो जल्दी पक जाए और कस्टमर इस्तेमाल कर सके। जबकि हम इसे इंश्योर करते हैं कि हम जो हम जो भी मूवमेंट कर रहे हों, कस्टमर को जो भी सप्लाई दे रहे हों वो एक्सपोर्ट क्वालिटी हो और दूसरे नंबर पे उसके साथ कोई केमिकल अटैच ना हो, ताकि हमारे कस्टमर की जो है वो सेहत वो भी मैं
अच्छा, ये जो सगीर साहब ने बात की कि केमिकल के बगैर, तो शकील साहब मुझे ज़रा बताएं कि जो केमिकल के बगैर वाले नेचुरली जो पके हुए आम होते हैं वो अगर हम तक पहुंचने हों तो जो एक आपकी सर्विस है फार्म फ्रेश, थोड़ा सा बताइएगा क्या प्रोसीजर होता है, कस्टमर्स किस तरह से ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं?
फार्म फ्रेश जो है it's a unique product of the Leopards Courier company, जो कि लास्ट ईयर हमने इसको इनिशिएट किया था और बहुत सारा ऐसा अच्छा रिस्पांस मिला कस्टमर्स की तरफ से। Then हमने इसको मज़ीद इसको बेहतर करने की कोशिश कर रहे थे। फार्म फ्रेश जो है ना, इसका जब भी हमारे कोई अराउंड पूरे नेटवर्क के अंदर 900 एक्सप्रेस सेंटर्स हैं, किसी भी नियरेस्ट सेंटर्स के ऊपर जाके आप आ, अपना कस्टमर ऑर्डर करा सकता है। और Leopards courier company fresh farm के सिलसिले में जब कस्टमर की ख्वाहिश होती है तो हम जो फार्मर का जो वो बागात हैं वहाँ से जाके प्लकिंग करवाते हैं, वहाँ से पैक करवाते हैं, अपनी अपनी टीम के सामने पैक करवाते हैं। जैसे अभी सगीर साहब भी बता रहे थे कि विदाउट एनी केमिकल हम उसको पूरा एक अपनी निगरानी में सुपरविजन पैक करा के उसकी डेस्टिनेशन तक पहुंचवा।
अच्छा, ये जो पैकेट से अंदर रखा होता है जिसको हम पेटी के अंदर रख देते हैं कि आम इससे पक रहा है, वो केमिकल में आता है?
जी हाँ, उसी के मैं तज़किरा कर रहा हूँ कि वो ऐसा केमिकल है जो उसको राइपनिंग में हेल्प आउट कर रहा है। हमारी कोशिश होती है फार्म फ्रेश के हवाले से मैं कुछ ऐड करना चाहूँगा। फार्म फ्रेश एक्चुअली ये वो ट्रेडिशनल वुडन क्रेट, अब आप देखें कि अगर आम का सीज़न है तो मैं भी अपने दोस्तों, रिश्तेदारों को, किसी को भी, इवन के कॉर्पोरेट सेक्टर में बिजनेस एसोसिएट्स को अगर हमने कोई तोहफ़ा तहाइफ भेजने हैं तो वो आम की पेटी ट्रेडिशनल अगर जाती है तो वो उसके लिए ज़्यादा खुशी का बायस होती है। तो फार्म फ्रेश एक्चुअली हम फार्मर से, ग्रोअर से, वहाँ से डायरेक्ट उठाते हैं और सेलेक्टेड आम, और जैसे मैंने पहले भी बताया केमिकल फ्री हैं, ये हम विद इन नो टाइम जो है वो डेस्टिनेशन पे डिलीवर कर रहे हैं।
अच्छा शकील साहब, ये ज़रा जिस तरह बात हो रही है कि वो नो टाइम डिलीवरी यानी with in no time delivery हो जाती है, लेकिन नॉर्मली अगर हम मार्केट जाएं, क्रेट लेने जाएं, तो हम ये देखते हैं कि ऊपर वाली तह बेहतरीन आम नज़र आएंगे आपको, अच्छा साइज़ होगा आम का, लेकिन घर जब लेके गए क्रेट क्रेट खोला नीचे या तो आम का साइज़ ठीक नहीं या वो अदरवाइज़ गले सड़े होते हैं। आपने चूंकि कहा कि आप लोगों की अपनी टीम होती है, तो क्या वो इंश्योर किया जाता है कि वो जो पेटी है उसमें हर आम एक जैसा ना सही, लेकिन एटलीस्ट ऊपर से नीचे तक ज़रा आम की क्वालिटी तो अच्छी हो?
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। जब भी आप नॉर्मल मार्केट में जाके परचेज़ करते हैं तो आपको इस तरह के इंसिडेंट मिल जाते हैं। जब घर में आके आप पहुंचते हैं तो सरप्राइज मिल रहा होता है आपको। तो एग्जैक्टली हम अपनी पूरी इस स्पेशली जो one and two hours two months का जो पीरियड होता है स्पेशली mangoes का, हमारी स्पेसिफिक टीम हमने असाइन की होती है जो क्वालिटी को इंश्योर करती है और अपने सामने ही ये पैकिंग करवा रही होती है। और स्पेशली इसके ऊपर हम बहुत कंप्रोमाइज़ बिल्कुल ही नहीं करते, क्योंकि ये कस्टमर को नीड्स जो है उस जिसका वो पे कर रहा होता है, ऑब्वियसली उसकी क्वालिटी के अंदर अगर हम बात करें तो इसको हमने कहा कि मैक्सिमम और मिनिमम को हम फिक्स करते हैं क्वालिटी के अंदर। 250 ग्राम से नीचे हम कोई इसका mangoes का पीस नहीं लेंगे। अगर कोई हमें इस तरह को कोई पैक आ पैकिंग में आ भी जाता है तो उसको बाहर जो है ना वो निकालते हैं, क्वालिटी को मेंटेन करते हैं, quality and quantity. Sometime आप ये भी देखते होंगे क्वांटिटी में मार्केट में जाते हैं तो वो आपको कहते जो है वो टेन के जी का, बट निकलता घर जाके वो सेवन के जी का। बट इन दोनों चीज़ को मेंटेन करने के लिए पड़े
अच्छा, ये ऑलरेडी ज़ाहिर हमने क्वालिटी की तो बात की, क्वांटिटी की भी अगर बात करें तो ज़रा वैरायटी के बारे में भी बताइएगा कि कौन कौन से वैरायटीज़ हैं जो कि आप लोग प्रोवाइड कर रहे हैं।
जी
Mangoes जो है वो हर हाल में मैंगो ही है। अगर आप देखें तो पाकिस्तान के अंदर सिंदड़ी है, लंगड़ा है, उसके बाद दुसहरी है, अनवर रटोल और मेरे ख्याल हज़ारों किस्म की अकसाम होंगी। मैं इसे अगर गो थ्रू करूँ, लेकिन चूँकि हमारे जोन में, हमारी टेरिटरी में, हमारी कम्युनिटी में जो सबसे ज़्यादा पसंद किए जा रहे होते हैं वो सिंदड़ी और सफ़ेद चौंसा।
वो है सफ़ेद चौंसा।
अगर मैं देखूँ तो उसके अंदर मुल्तानी मौसमी चौंसा जो है वो भी ऐड कर लें, तो ये हाई डिमांड है और हम होपफुल हैं कि इस दफ़ा हम जो है वो बड़े अच्छे तरीके से अपने कस्टमर को फैसिलिटेट कर रहे होंगे।
बिल्कुल फैसिलिटेट करेंगे। और चूंकि मंडे ऑनवर्ड्स कहा जा रहा है कि वाइट चौंसा अवेलेबल होगा ज़्यादा से ज़्यादा और उसकी तरसील आप लोग स्टार्ट कर देंगे। अब ऐसे में थोड़ा सा गाइड कर दें कि अगर किसी ने जाके ऑर्डर करना है Leopards Courier Service में तो चार्जेस क्या हैं, कोई जेब पे बहुत महंगा तो नहीं पड़ेगा?
Frankly it is very economical.
Okay.
मैं ऐसा uh, सोचता हूँ कि ये शायद किसी की भी पॉकेट पे भारी नहीं है।
ओके।
वंस अगर आप कभी विज़िट करें तो आपको आइडिया होगा कि आप बड़ी अच्छी सर्विस बड़े लो रेट पे वो ले रहे हैं और स्विफ्ट डिलीवरी प्रोसेसेस है और फिर हमारी एफिशिएंट टीम मेंबर है जो ये सारा कुछ कर रही है और ये एरर फ्री सर्विसेज है। इवन कि हम यहाँ से पिकअप से लेके डिलीवरी तक इसकी हर लेवल पे जाके केयर कर रहे होते हैं कि कस्टमर को जो है वो क्वालिटी में असर आए, किसी जगह को डैमेज या क्लेम की सूरत
ना हो।
अच्छा अच्छा, इसके अलावा mango feast के भी बड़े चर्चे हैं।
ना बने।
Mango Feast क्या है, इस हवाले से ज़रा बताइएगा।
Yes, Mango Feast is the अनदर प्रोडक्ट जो कि एक कस्टमर्स को सरप्राइज Gifting के पॉइंट ऑफ व्यू से हम इसको इंट्रोड्यूस करवाया हुआ है। और उसके लिए ये है कि अगेन किसी भी आपको, आप लाहौर में बैठे हुए हैं और अगर आप पाकिस्तान के किसी शहर में mango feast deliver करवाना चाहते हैं, बगैर आप विज़िट किए मार्केट, बगैर जस्ट आप go to the Leopard Express Centre, mango feast book कराएं। उसके लिए हम क्या करते हैं, अगेन फ्रेश फार्म के हवाले से कि मैंगो फ्रेश जो export क्वालिटी के होते हैं वो हम अपने लेपर्ड्स के बॉक्स के अंदर एक पूरा ग्रेटेस्ट खूबसूरती के साथ उसके अंदर आप कम्प्लीमेंट्री एक कार्ड भी लगाते हैं कि किन साहब की तरफ से।
ओके, खूबसूरती के साथ। अच्छा, और और इसमें एक चीज़ और भी होती है ना कि जैसे कोई आपके रिश्तेदार को जानने वाले कोई दोस्त यार वहाँ पर मौजूद हों और वो कहें कि यार आम तो बहुत है, क्रेट के क्रेट है, लेकिन भिजवाने का ज़रा मुश्किल काम है, तो उनको हम कैसे गाइड करें कि Leopard Courier Service इस मसले के हल के साथ है, तो बस आप क्रेट उनको दें, क्रेट हम तक पहुंचा देंगे आप लोग।
ये एक्चुअली सर्विस है बुनियादी तौर पे। अगर कोई इटसेल्फ क्रेट लेके आता है या जैसे मैंने कहा कि कोई कारोबारी आदमी है जो आम के बिजनेस से मुंसलिक है और बहुत सारे क्रेट जो है वो किसी जगह भिजवाना चाह रहा है, तो आ, हमारी सर्विसेज अवेलेबल हैं, हम उसके डोर स्टेप से वो पिकअप करेंगे
ठीक है, ओके,
अच्छा अच्छा, अब एक और सर्विस डिलीवरी सर्विस आप लोगों के hub to hub delivery service, ये क्या है, इसको कैसे आप रिस्पॉन्ड करेंगे?
और डेस्टिनेशन पे डिलीवर कर रहे होंगे। या हब टू हब डिलीवरी को अगर आप देखा जाए तो यही जैसे अभी शकील साहब ने भी ऐड किया कि अगर कोई कस्टमर जो है वो आता है, वो नहीं चाहता कि जी उसे जो है वो डोर स्टेप पे डिलीवरी चाहिए, वो चाहता है कि जी मैं इस हब पे अगर स्टॉक दे रहा हूँ तो मुझे फ़लाँ गिलगित हब पे जो है वो आप डिलीवरी दे दें।
ओके,
तो ऑब्वियसली वो एफ टी एल हो सकता है, वो कुछ शायद ट्रक हो सकता है, क्वांटिटी में ज़्यादा हो सकता है, तो वो हम एक हब से उठा के दूसरे हब पे, फिर वहाँ पे वो अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंगली अगर उसने डिस्पर्स करना तो वो उसे।
बिल्कुल सही है। यानी यानी शकील साहब, अगर किसी ने भेजना है Multan तो गिलगित, ज़ाहिर है खुद भेजेगा तो बहुत महंगा पड़ेगा, लेकिन अगर आपके सर्विस के थ्रू भेजेगा तो ज़ाहिर है आपके पास मे बी तीन चार पाँच लोग हों जिन्होंने भिजवाना हो तो आपने इकट्ठा उसे किया और भेजा, तो वो थोड़ा सा कॉस्ट इफेक्टिव हो जाएगा।
एग्जैक्टली, ये एक अगेन अनदर प्रोडक्ट हमने लॉन्च कराई कस्टमर की सहूलत के लिए। और इसमें अवेलेबिलिटी अगर आप नहीं है, आपके घर पे आप अवेलेबल नहीं है, आप जस्ट कह देते हैं मेरे पास जो कन्वीनियंट टाइम होगा I will pick from your hub, आप मुझे जस्ट मुझे गिव मी लोकेशंस, तो उसके लिए कन्वीनियंट के लिए हमने ये पॉइंट एक ऐड ऑन करवाया, प्रोडक्ट ऐड ऑन करवाई, सर्विस ऐड ऑन करवाई।
बिल्कुल ठीक है,
दूसरा ये कि जैसे ही वो Multan से अपने किसी दोस्त को ऑर्डर कर देता है, जी आप, मैं आपको भिजवाना चाह रहा हूँ, मैं आपको ऑर्डर कर रहा हूँ, तो वो क्या करता है, वो ड्रॉप ऑफ कर देता है हमारे ऑफिस के अंदर और हम उसको लॉजिस्टिक्स प्रोवाइड करके आगे उसके convenient nearest to his home, nearest to his locations, वो उसकी फैसिलिटी होती है। लाहौर के अंदर फ़र्ज़ किया तीन हब हमने किया हुआ, तो वो जिस लोकेशंस को उसको नियरेस्ट पड़ रहा होगा हब, वो हम उसको बता देंगे, इस लोकेशन पर ड्रॉप ऑफ कर देंगे। कस्टमर इजीली जैसे ही उसको कन्वीनियंट टाइम मिलेगा या उसके ऑनवर्ड किसी फ्रेंड्स को मिलेगा तो वहाँ से वो इजीली पिक कर सकता है।
ज़बरदस्त।
रेट्स के पॉइंट ऑफ से एग्जैक्टली बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, ये बहुत ही बहुत ही सस्ता और
क्या बात है।
मुनासिब पड़ जाता है।
मुनासिब है और अच्छी सर्विसेज देने के पॉइंट ऑफ से अगर रेट्स को इसका कोई मुआवजा नहीं किया जा
हाँ।
ज़बरदस्त जी।
सकता।
और ये जस्ट एक एफर्ट भी है कि हम अपने बिजनेस कम्युनिटी को सपोर्ट कर रहे हों, अगर mango season को उसे प्रमोट कर रहे हों, फैसिलिटेट कर रहे हों कि हमारे लोग जो है वो लेपर्ड के थ्रू जो है वो आम से फैज़।
सही। सगीर साहब बहुत शुक्रिया, शकील साहब बहुत शुक्रिया, साथ मौजूद थे और all the best to you as well कि जाए इस सीज़न में आप लोगों के लिए काम थोड़ा ज़्यादा हो गया है।